एंडिये की उमीदवार द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्यपती चिनाफ में बड़े अंतर से जीत दर्च की है जीत की खुशी में बिजपी पूरे देश में जश्न मना रही है शिमला में भी बिजपी महीला मोर्चा ने रिज मैदान पर बारिश के बीच नाटी डाल कर और लड़ू बाट कर जश्न मनाया इस दौरान महीला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष रश्मिधर सूद सहित अन्य महीला नेत्रियों ने पहारी धुनों पर नाटी डाल कर द्रौपती मुर्मू को रश्ट्यपती बनने पर बदाई दी इस दौरान भाजपा महिला मोर्चा की अध्यक्ष रश्मिधर सूद ने कहा कि पहली बार आदिवासी महिला देश की राष्ट्यपती बनी है यह देश के लिए गौरफ की बाद है उन्होंने कहा कि मोधी है तो सब मुम्किन है देश्व प्रदेश में महिला शक्ती स्थापित हुई है महिला आज हर छेत्र में आगे है उन्हें और उनके पूरे गाउं के लिए यह एतिहासिक्षन है अंतिन्चोर पर बैठी महिला का राष्ट्यपती बनने से महिलाओं का मनुबल बढ़ा है समाज में अच्छे काम इमानदारी के साथ करते रहें तो व्यक्ती किसी भी मुकाम पर पहुँच जाता है मुझे लगता है महिलाओं के चेहरे पे और भाई लोगों के चेहरे पे भी जो खुशी है वो अपने आप में बया करती है कि समाज के उस शेत्र से आने वाली अधिवाती बहन को लोगतंत्र में सर्वोच स्थान मिला है और बहने बारिश की परवाना करते हुए इस नित्य का अनंद ले रही है ये हमारे लिए आने वाले समय के लिए सुखुद है क्योंकि मैलाओं को शक्ती जिस तरीके से नरेंदर मोदी जी दे रहे हैं मैलाओं को सशक्त कर रहे हैं भारत एक बार फिर सोले की चडिया कहलाएगा ऐसी मेरी शुख कामना हैं और पूरे प्रदेश की तरफ से हमारे पूरे देश को नरेंदर मोदी जी को, अमेचा जी को, नजड़ा जी को और हमारी नई दव निर्वाचित बेहन दौपदी मुरमे जी को ते सारी शुख कामना है केके नरेंदर मोदी जी हैं तो मुम्किन है और ये दिख रहा है हमारी कर्णी और कर्णी में अंतर नहीं है महिलाओं को मांसमान मिल रहा है और हम तो देव भूमी में खड़े हैं यहां में महिलाओं को वेज़े ही बहुत मांसमान मिलता है उसी कड़ी में ये हमारे लिए सौभागे है कि एक मैला वो भी आदिवासी जिसने संगर्षों से अपना धीवत आगे बढ़ाया है वो इस उच्पत पे पहुँची है और यहां पर कहीं भी किसी भी तरीके से परिवारवात की भशा नजर नहीं आती एक आदारन मैला कभी भी किसी भी उच्पत पे पहुँच सकती है अपने अंदर की शक्ति को बनाए रखे हिमाचिर प्लस निउस के लिए शिमला से पुषपेंदर चौधरी के रिपोर्ट